हेलो दोस्तों, abacus level three class two में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे बिग फैमिली कॉन्सेप्ट। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पास सिल्वर बटन है और हमारे हंड्रेड के सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वाली वीडियो भी बहुत अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video abacus level three class two. तो दोस्तों, ये है फैमिली ऑफ टेन। जैसा कि हमने पहले भी बताया था आपको वीडियो में, फैमिली ऑफ टेन में कुछ मेंबर्स होते हैं जो कि है nine eight seven six five four three two one. ये हमारी सबसे बड़ी फैमिली होती है, इसीलिए हम इसको बिग फैमिली बोलते हैं। और इसकी एनिमीज़ भी आपके सामने हैं, जैसे कि नाइन की वन, एट की टू, सेवन की थ्री, सिक्स की फोर, फाइव की फाइव, फोर की सिक्स, थ्री की सेवन, टू की एट, वन की नाइन। आज का हमारा कॉन्सेप्ट है plus eight and plus eighty, और प्लस एट का फॉर्मूला जो कॉन्सेप्ट है वो है plus eight is equal to plus ten minus two, and eighty का है plus eighty is equal to plus hundred minus twenty. Two इसकी एनिमी है एट की, इसीलिए हम टू को माइनस कर देते हैं और टेन बिग फैमिली मेंबर है। तो चलिए पहला हमारा कॉन्सेप्ट अब हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर टू प्लस एट। तो पहले सबसे पहले आपको टू ड्रॉ करना है abacus पर एंड देन फॉर्मूला लगाना है प्लस टेन माइनस टू, तो आपका आंसर आ जाएगा टेन, वन ज़ीरो टेन। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन आज ऐसे आपकी स्क्रीन पर है थ्री प्लस एट। तो सबसे पहले आपको थ्री ड्रॉ करना है, then plus ten minus two कर देना है, तो आपका आंसर आ जाएगा वन वन इलेवन। तो चलिए दोस्तों अपने abacus को ज़ीरो कर लेते हैं और एक नया क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर फोर प्लस एट। तो पहले आपको फोर ड्रॉ करना है, देन उसके बाद आपको कॉन्सेप्ट लगाना है प्लस टेन माइनस टू, तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेल्व। चलिए फिर से आगे आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव प्लस एट, abacus को ज़ीरो करिए, फाइव लेके आइए abacus पर ड्रॉ करिए एंड देन फिर फॉर्मूला लगाना है प्लस टेन माइनस टू, तो प्लस टेन लगा देंगे आप एंड देन माइनस टू के लिए आप माइनस फाइव प्लस थ्री, तो आंसर आ गया थर्टीन। चलिए abacus को ज़ीरो कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है six plus eight, six draw कर लिया हमने abacus पर एंड देन फॉर्मूला लगाएंगे plus ten and then minus five plus three, तो आपका आंसर आ जाएगा फोर्टीन।
फोर्टीन आपका आंसर आ गया आपकी स्क्रीन पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन प्लस एट। तो दोस्तों आपने abacus को ज़ीरो कर लीजिए, सेवन को ड्रॉ कर लीजिए अपने abacus पर, देन फॉर्मूला लगाइए प्लस टेन माइनस टू, तो आंसर आ गया फिफ्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट प्लस एट, abacus को ज़ीरो कर लेते हैं, एट ड्रॉ कर लेते हैं abacus पर एंड then formula लगाते हैं प्लस टेन माइनस टू, तो आंसर आ गया सिक्सटीन। तो चलिए abacus को ज़ीरो कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन प्लस एट, तो सबसे पहले नाइन ड्रॉ कर लेते हैं, then after plus ten minus two लगाया तो आंसर आ गया हमारा सेवनटीन। तो दोस्तों अब चलते हैं टू डिजिट की तरफ और पहला क्वेश्चन है ट्वेंटी प्लस एटी, तो abacus को ज़ीरो किया और ट्वेंटी को ड्रॉ किया हमने टेंस प्लेस पर, देन कॉन्सेप्ट लगाएंगे हंड्रेड माइनस ट्वेंटी, तो सबसे पहले ड्रॉ करेंगे hundred and then minus twenty, तो आपका आंसर आ गया हंड्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी प्लस एटी, abacus को ज़ीरो कर दिया, थर्टी ले आए, ड्रॉ कर दिया, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी कर दिया, तो आपका आंसर आ गया वन वन ज़ीरो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी प्लस एट्टी, abacus को ज़ीरो किया, फोर्टी को ड्रॉ किया एंड then concept लगाया हंड्रेड माइनस ट्वेंटी, तो आपका आंसर आ गया वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो दोस्तों abacus को ज़ीरो किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है fifty plus eighty, fifty draw किया आपने abacus पर टेंस प्लेस पर, कॉन्सेप्ट लगाया हंड्रेड और ट्वेंटी के लिए माइनस फिफ्टी प्लस थर्टी, जो कि स्मॉल फैमिली का कॉन्सेप्ट है, तो आंसर आ गया वन थर्टी। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी प्लस एट्टी, तो सिक्सटी ड्रॉ करेंगे पहले and then hundred minus twenty, twenty के लिए वही माइनस फिफ्टी प्लस थर्टी, तो आंसर आएगा वन फोर्टी। चलिए अब इसको ज़ीरो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी प्लस एट्टी के लिए वही हंड्रेड माइनस ट्वेंटी, तो आपका आंसर आ गया वन फिफ्टी। चलिए abacus को ज़ीरो किया और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ गया एट्टी प्लस एट्टी, तो सबसे पहले हमने ड्रॉ किया एट्टी एंड then वही एट्टी के लिए आपको हंड्रेड माइनस ट्वेंटी, तो आपका आंसर आ जाएगा वन सिक्सटी। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी प्लस एट्टी, तो सबसे पहले abacus पर आपको नाइन्टी ड्रॉ कर लिया आपने एंड then फिर नाइन्टी एट्टी के लिए हंड्रेड माइनस ट्वेंटी, तो आपकी स्क्रीन पर आपका आंसर आ गया one hundred seventy, one seven zero.
तो चलिए दोस्तों कुछ और क्वेश्चन हम साथ में ले लेते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं three plus six plus eight. तो सबसे पहले अब अपने abacus पर थ्री ड्रॉ करेंगे एंड then add करेंगे सिक्स, जैसा मैंने किया है, तो आंसर आया ये nine. And then eight add करने के लिए आपको फॉर्मूला कॉन्सेप्ट आपका लगाना होगा प्लस टेन माइनस टू। तो ये लगाया हमने plus ten and then minus two, तो हमारा आंसर आ गया सेवनटीन। तो चलिए दोस्तों abacus को ज़ीरो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है three four eight three draw किया हमने abacus पर। देन फोर ऐड करने के लिए आपको फॉर्मूला लगाना है प्लस फाइव माइनस वन, तो हमारा आंसर आ गया सेवन। देन एट ऐड करने के लिए आपको ये आज का कॉन्सेप्ट है प्लस टेन माइनस टू, तो प्लस टेन माइनस टू करने के बाद हमारा आंसर आ गया वन फाइव फिफ्टीन। आपके abacus पर है वन फाइव फिफ्टीन। तो चलिए दोस्तों नया क्वेश्चन ले लेते हैं, abacus को ज़ीरो करते हैं। नया क्वेश्चन है two, then add one, add eight, plus ten minus two. ये आज का हमारा कॉन्सेप्ट है, प्लस एट, प्लस एट का कॉन्सेप्ट है प्लस टेन माइनस टू, तो आंसर आपके स्क्रीन पर है वन वन इलेवन। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है nine minus one eight. Nine draw कर लिया आपने, वन माइनस कर दिया और एट के लिए आपको plus ten minus two formula लगाना है और ये आएगा आपका आंसर वन सिक्स सिक्सटीन आपके स्क्रीन पर।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ज़ीरो कर देते हैं abacus को। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty two, twenty two draw कर दिया, देन फोर्टी एट, फोर्टी के लिए आपको फार्मूला लगाना है plus five minus one and then eight के लिए आज का हमारा कॉन्सेप्ट है प्लस टेन माइनस टू, तो आपका आंसर आ जाएगा सेवन ज़ीरो सेवेंटी आपकी स्क्रीन पर है।
तो चलिए दोस्तों abacus को फिर से एक बार ज़ीरो करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री ट्वेंटी एट। abacus को ज़ीरो कर लिया है, सिक्सटी थ्री ड्रॉ कर दिया है, ट्वेंटी के लिए टू ड्रॉ बीट्स ऊपर कर देंगे एंड देन एट के लिए आपको कॉन्सेप्ट लगाना है plus ten minus two plus ten minus two, तो आपका आंसर आ जाएगा नाइन्टी वन आपकी स्क्रीन के ऊपर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन प्लस फिफ्टी एट। तो abacus को ज़ीरो कर लेते हैं और ड्रॉ करते हैं one four fourteen, then add करना है आपको फिफ्टी टेंस प्लेस पर और एट के लिए आप प्लस टेन माइनस टू, तो आपका आंसर आ जाता है seventy two. Fourteen plus fifty eight seventy two. चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, abacus को ज़ीरो कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty seven and then twenty eight. Twenty के लिए आपको प्लस फिफ्टी माइनस थर्टी करना होगा and then plus ten minus two eight के लिए, तो आंसर आ जाएगा सिक्सटी फाइव। आंसर आ जाएगा आपका सिक्सटी फाइव।
तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। Seventy seven plus eighteen seventy seven draw कर लिया हमने अपने abacus पर। देन हमने टेन ऐड कर दिया है, एटीन में टेन है और प्लस टेन माइनस टू कर दिया एट के लिए, तो आपका आंसर आ जाएगा नाइन्टी फाइव। नाइन्टी फाइव आपकी स्क्रीन के ऊपर है आपका आंसर। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और हमारा नया क्वेश्चन है twenty three plus eighty three. Twenty three plus eighty three, abacus को ज़ीरो कर लिया है, ठीक है, और अब ट्वेंटी थ्री तो ड्रॉ कर लिया है abacus पर ट्वेंटी थ्री। एटी के लिए अब हमें हंड्रेड माइनस ट्वेंटी करना होगा क्योंकि एटी टेंस प्लेस पर है, तो हंड्रेड हंड्रेड माइनस ट्वेंटी। तो अब दोस्तों थ्री ऐड करना है, थ्री ऐड करने के लिए आपको plus five and then minus two करना होगा। माइनस टू कर दिया तो आंसर आ गया वन ज़ीरो सिक्स। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोर ड्रॉ कर लिया है, एट्टी फोर ऐड करना है, plus ten minus two and four के लिए प्लस फाइव माइनस वन, तो आपका आंसर आ जाएगा वन सेवेंटी एट। आपका आंसर आ जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटी एट। तो चलिए दोस्तों abacus को ज़ीरो कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है फोर्टी सिक्स एट्टी थ्री, तो फोर्टी सिक्स ड्रॉ कर लिया है हमने abacus पर। एट्टी के लिए हमने वही हंड्रेड माइनस ट्वेंटी कर दिया है एंड थ्री डायरेक्टली ऐड कर देंगे तो आंसर आ जाएगा वन ट्वेंटी नाइन। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी टू एटी थ्री, abacus को ज़ीरो कर लिया है तो abacus को अब अब ड्रॉ करेंगे नाइन्टी टू। तो सबसे पहले हमने abacus पर ड्रॉ करा ninety two and then eighty add करने के लिए हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एंड थ्री के लिए प्लस फाइव माइनस टू, तो आंसर आ गया वन सेवेंटी फाइव। तो आगे चलते हैं, abacus को ज़ीरो करते हैं और नया क्वेश्चन है हमारा seventy two eighty seven, seventy two हमने ड्रॉ कर लिया है abacus पर। एट्टी के लिए हंड्रेड माइनस ट्वेंटी कर देंगे एंड सेवन डायरेक्टली हमारे पास है तो सेवन को ऐड कर देंगे तो आंसर आ जाएगा वन फिफ्टी नाइन। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे कॉन्सेप्ट, आज का हमारा कॉन्सेप्ट ख़त्म हो गया, यही इतने ही क्वेश्चन थे। तो अब हम आपके लिए एक एक्सरसाइज लाए हैं, ये एक्सरसाइज आप अपने घर पर प्रैक्टिस के लिए कर सकते हैं और आप इसके आंसर भी हमें हमारी website Champs valley two thousand eleven at the rate of Gmail dot com पर भी भेज सकते हैं। और अगर आप हमसे कुछ क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में भी टाइप कर कर पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में, और हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
Please subscribe our YouTube channel, like, share our videos. Thank you so much.